बोकारों के मद्द विद्याले जुनौरी में बच्चों को आकशित करनी के लिए नोखी पहल की गई है सरकारी स्कूल को गरीब रथ ट्रेन का रूप दिया गया है इसमें भोचन यान बच्चों के खेलनी के लिए रूम गार्ट रूम समेट कई तरह के रूम बनाये के हैं रिपोर्ट देखे करीब रथ की ट्रेन ने सेटी दी गार्ट ने जन्डा दिखाया और ट्रेन चल पड़ी लेकिन अब तक तो या आपते समझे लिया होगा कि ट्रेन नहीं है बलके एक स्कूल का भवन है चन्डरपुरा के जनौरी गाओं का ये स्कूल भवन काफी जरजर हो गया था कोई बैटना भी नहीं चाहता था ऐसे में स्कूल के ही एक सिक्षक भी मैतों ने बिकार पड़िस भवन को एक अलग ही और अनोखा रुप दिया उन्हों ने अपनी जेब से इस स्कूल भवन का रंगरोगन करवाया और रूप दिया घरीवरत ट्रेन का कि सभी सिशकों के सहयोग से हमने एक परियास किया प्रणा ब्यापक से भी और अपने जाद से जर जर भवन को जो है एक वहाँ जहां भजन यान बना हुआ है वहाँ खाना भी बन रहा है और बच्चे भी जो है तो पंक्ति में बैशकर भजन करते हैं कि भी मैं तो किस पहल की जर्जाब पूरे जिले में प्रधान अधाबक कहते हैं कि सेक्षक भी मैं तो हर काम को अनों के तरीके से कर दे और उनकिस अनों की पहल से बच्चों में भी नया उस्ता जगा है आडिया होता है एक अलगी प्यक्त होता है अजबुत होता है इस एरिया के पूरे बच्चे आसपास के जितने भी छेते के बच्चे है और फिरी में एक प्राइबेट इसकूल का मतलब लाब उठा सके है गुरुवार को स्कूल भावन का विद्वत उठाटन विध्याले की प्रधान अचार प्रदी प्रजाक और सिक्षक भी महतों ने पूजा अरशना करकी की इसके बाद बच्चों को प्रवेश कराएगा आज इसकूल हाइटेक इसकूल बनने वाल और इसकी चर्चाप पूरे जिले में हो रही है न्यूज जिलेवन भारत के लिए बोकारों से सुरेंद्र की रिपोर्ट और पूलेटिट में फिला लेतना ही नमस्कार पूलेवन सच है तो दिखेगा लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूज लावन भारत सच है तो दिखेगा